Tailwind CSS के अंदर एक अप्लाई डायरेक्टिव होती है जिससे कि आप लोग बहुत सारी क्लासेस को एक क्लास का नाम देकर अपने एलिमेंट्स पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं आप लोगों को एक बहुत ही साधारण सा एग्जांपल देता हूं। अगर आप लोगों ने वेबसाइट बनाई है तो आप लोग बहुत रिलेट कर पाएंगे इस एग्जाम्पल से। मान लीजिए आप लोग एक बटन बना रहे हैं जो कि काफ़ी बड़ा है साइज़ में, और आप लोग एक छोटा बटन बना रहे हैं जो कि थोड़ा छोटा है साइज़ में। आप लोग अगर चाहते हैं कि ये बड़ा वाला बटन और ये छोटा वाला बटन आप थ्रू आउट the website bar bar use कर पाएँ, तो ऐसे में आप लोग चाहेंगे कि इसकी एक BTN class बन जाए और इसकी एक BTN SM class बन जाए और आप लोग उसको बार बार इस्तेमाल कर पाएंगे। अगर आप लोग ऐसा करना चाहते हैं Tailwind CSS के अंदर, तो आप लोग यूज़ कर सकते हैं अप्लाई डायरेक्टिव का। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अप्लाई डायरेक्टिव क्या होता है, किस तरह से अप्लाई डायरेक्टिव को यूज़ करना है, और हम लोग ये भी देखेंगे कि अप्लाई डायरेक्टिव को अगर आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो तो क्या आपको प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, किस तरह से आप लोग को अप्लाई डायरेक्टिव द्वारा क्लासेस बनानी चाहिए, कहाँ पर बहुत सारी utility classes ऐड करना चाहिए, कितनी utility classes बहुत ज़्यादा होती हैं, और कब आप लोगों को अप्लाई डायरेक्टिव का प्रयोग करना चाहिए। So let's get started with the video.
आज हम लोग बात करने वाले हैं अप्लाई डायरेक्टिव के बारे में। अब ये अप्लाई डायरेक्टिव क्या है और क्यों यूज़ करनी चाहिए हम लोगों को, इस बारे में आप लोगों को बताऊंगा, और आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि अप्लाई डायरेक्टिव को कब इस्तेमाल करना है और कब अवॉइड करना है। तो स्टार्ट करता हूँ जल्दी से, आप लोगों को मैं लेकर चलता हूँ यहाँ पर अपने इस फोल्डर में जिसमें हमने Tailwind की एक टेम्पलेट बनाई थी। वीडियो नंबर 9 है, तो मैं यहाँ पर लिख लूँगा Tailwind Tutorial 9, ठीक है। Tailwind Tutorial 9 मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अभी मैं यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा और डबल क्लिक करने के बाद इसको मैं ऑब्वियसली VS Code में खोल लूँगा, ओपन विद कोड, ठीक है। ओपन विद कोड करने के बाद मैं क्या करूँगा, जो मेरी index dot H T M L है, इनफैक्ट मैं N P M I करूँगा, ठीक है, क्योंकि मेरी सिर्फ पैकेज डॉट जेसन बनी हुई है। मैं चाहता हूँ मेरे नोड मॉड्यूल्स भी बन जाए। कभी भी नोड मॉड्यूल्स को बनाकर किसी को देना मत, बुरा मान जाएगा वो, ठीक है। क्यों मानेगा बुरा? अरे यार इतने सारी फाइल्स एंड फोल्डर्स होते हैं और वो बंदा कहेगा कि यार मेरे पास नोड जेएस इंस्टॉल्ड है और नहीं भी है तो मैं इंस्टॉल कर लूँगा। इतना बड़ा नोड मॉड्यूल्स फोल्डर अगर तुमने गिटहब पे डाल दिया या फिर किसी की वन ड्राइव में सिंक कर दिया तो वो पागल हो जाएगा, मुसीबतों में आ जाएगा। मैं आ चुका हूँ एक बार, मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ ये सब बातें। तो चलो यार ये सारी बातें तो होती रहेंगी। अप्लाई डायरेक्टिव के बारे में जल्दी से बात कर लेते हैं। तो अप्लाई डायरेक्टिव क्या है? बेसिकली कुछ भी नहीं है। आप लोग जब बहुत सारी क्लासेस डाल देते हैं किसी एक पर्टिकुलर एलिमेंट में, और मैं आपको एक कमाल और दिखाता हूँ, Tailwind बटन एग्जाम्पल, ठीक है। Tailwind बटन एग्जाम्पल्स मैंने यहाँ पर ले लिए हैं और बहुत सारी वेबसाइट्स खुल के आ गई हैं। मैं बहुत ही सिंपल सी चीज़ आप लोगों को बता रहा हूँ, यूजिंग यूटिलिटीज़ Tailwind के we one के अंदर है। अ, ये एक एग्जाम्पल बटन का। तो मैं काम करता हूँ, Tailwind की वेबसाइट से ही लेता हूँ, ये वाला बटन लेता हूँ, ये वाला बटन, ठीक है। डिफ़ॉल्ट नहीं, थोड़ा सा मैं विचित्र बटन लूँगा जो कि ये वाला ले लेता हूँ यार, ये बढ़िया लग रहा है मुझे, ये ले लेता हूँ, ठीक है। तो मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, बहुत ही सिंपल कॉपी पेस्ट जो कि आप बचपन से करते आ रहे हो, ठीक है। मैं भी करता आ रहा हूँ, सब करते आ रहे हैं, ठीक है। सेव करा मैंने और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, और N P M run start कर दूंगा, ठीक है। कुछ नहीं किया, कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं मैंने आपको दिखा दी यहाँ पर, बहुत ही सिंपल सी चीज़ करी और ये बटन मेरे पास यहाँ पर आ गया, इसको मैं रीसेट कर दूंगा, ये बटन मेरे पास यहाँ पर आ गया, आप देख सकते हो, ठीक है। और मैं इसको ज़रा सेंटर पे ले आता हूँ। अब अगर आप लोग देखो इस बटन पे कितनी सारी क्लासेस लगी हुई हैं, इतनी सारी क्लासेस लगी हुई हैं, देखो बहुत सारी क्लासेस लगी हुई हैं। मैं एक काम करता हूँ, इसको इस डिव के अंदर डाल देता हूँ और मैं यहाँ पर एम एक्स के बाद अ, कुछ 41, 40 जो भी 44 मुझे मिल गई क्लास एक, तो मैं वो यहाँ पर डाल दूंगा, ठीक है। और अभी मैं आप लोगों को दिखाऊँ तो ये देखो ये बटन यहाँ पर आ गया है, ठीक है। और मैंने ऑब्वियसली इस डिव के अंदर डाला था इसलिए यहाँ पर ऐसे आया है। अब मान लो मैं इस बटन को दोबारा से रीयूज़ करना चाहता हूँ, आप कहोगे लो यार कर लो और इसके बैकग्राउंड को भी चेंज कर लो। अगर कुछ इसके बैकग्राउंड को मैं ग्रीन करना चाहता हूँ और फॉर सम वियर्ड रीज़न मैं हॉवर पर करना चाहता हूँ इसको येलो, तो ये इस तरह से मैं चेंज कर सकता हूँ। यहाँ तक आप लोगों को मालूम था, कोई बड़ी चीज़ मैंने आप लोगों को अभी तक सिखाई नहीं है। हम लोग अप्लाई डायरेक्टिव का इस्तेमाल करके ये सारी की सारी क्लासेस को रिप्लेस कर सकते हैं एक क्लास से। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कैसे। मैं क्या करूँगा, मैं जल्दी से सबसे पहले दो अ, अपने फेवरेट फीचर्स ऑन करूँगा, एक तो वर्ड रैप और एक चीज़ मैंने और जो ऑन करी वो है स्क्रीन कास्ट मोड, ठीक है। तो index dot H T M L अगर मैं खोलूँ तो वर्ड रैप हुआ नहीं क्या? वर्ड रैप नहीं हुआ यार, अब हो गया वर्ड रैप, ठीक है। ठीक है, तो मैं कुछ इस तरह से करूँगा और ये करने के बाद आप लोग देखो यहाँ पर मैं ये सारी की सारी क्लासेस जो है इनको कॉपी करूँगा, ठीक है, और मैं कट करूँगा यार, कॉपी भी नहीं करूँगा, और इसको मैं रिप्लेस कर दूंगा बी टी एन से। मैंने कट कर रखी है, मैं कहाँ लेकर जाऊँगा, मैं इसको लेकर जाऊँगा अपनी style dot C S S के अंदर, और मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मैं यहाँ पर लिखूँगा एट द रेट अप्लाई, और अप्लाई लिखने से भी पहले मैं यहाँ पर लिखूँगा dot B T N at the rate apply. मैं कहूँगा जब भी मैं बी टी एन क्लास लगाऊँ ये सारी चीज़ें अप्लाई कर देने का, ठीक है। मैंने क्या कहा, जब भी मैं बी टी एन क्लास लिखूँ तब ये सारी चीज़ें अप्लाई कर लेने का। ऑल्ट जेड है शॉर्टकट टॉगल वर्ड रैप का, याद रखूँगा आपसे, ठीक है। हाँ ठीक है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इतनी सारी क्लासेस जो कि मैं मैनुअली बार बार शायद लिखता, अब मुझे वो लिखने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिंपली बी टी एन लिखकर काम चला लूँगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये चीज़ अभी काम कर रही है, ठीक है। ये देखो ये चीज़ काम कर रही है। अगर मैंने ये चीज़ नहीं लिखी होती यहाँ पर, ये भी मैं आपको दिखा दूँ, सॉरी मैंने सेव नहीं किया था, ये चीज़ अब भी काम कर रही है सेव करने के बाद। और अगर मैंने ये चीज़ यहाँ पर नहीं लिखी होती, ये जो डॉट बी टी एन है, लेटर से मैंने dot B T N two लिख दिया होता यहाँ पर, तब ये चीज़ यहाँ पर काम नहीं कर रही है। देख रहे हो आप लोग, येलो ऐसे लिख कर आ रहा है, ये बटन के तौर पर नहीं दिख रहा है। और अब मैं अगर यहाँ पर बी टी एन टू लिख दूँ तो यहाँ पर ये चीज़ ऑब्वियसली अप्लाई हो जाएगी, ठीक है। आप देखो यहाँ पर ये चीज़ अप्लाई हो गई, बट मैं इसको बी टी एन ही कर दूंगा, ठीक है। इसको भी, इसको भी, दोनों को B T N, B T N कर दूंगा। तो कब अप्लाई को यूज़ करना है, कब अप्लाई को यूज़ नहीं करना है, ये बात मैं आप लोगों को भी बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर जल्दी से मैं अगर आप लोगों को दिखा दूं कि मान लो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, बी टी एन का इस्तेमाल करूँ और सेव कर दूँ तो बिल्कुल सही हो गए, लेकिन यहाँ पर एक गड़बड़ हो गई यार, पता है क्या, ये येलो, ये भी येलो, ये दोनों सेम बन गए। अब मान लो फॉर सम वियर्ड रीज़न मैं चाहता हूँ कि इस पर्टिकुलर बटन पर जब मैं हवर करूँ तो मैं चाहता हूँ कि ये ग्रीन हो जाए, ठीक है। अब आप सुनना मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना। उसकी वजह क्या है, देखो मैंने क्या किया कि कंपोनेंट्स के बाद मैंने बी टी एन लिखा है। अरे आप कहोगे यार हैरी भाई इसको ऐसे लिखते ना यार, ऐसे क्यों लिख दिया, ऐसे लिखते, ये तीनों एक जगह लिखा है, नीचे एंड में लिखा हुआ है। मान लो मैं आपकी बात मान लेता। अब मेरा मूड ये होता कि यार मैं इस बटन को, ध्यान से सुनना मेरी बात को, मैं फिर बता रहा हूँ, ये बटन तो जैसा है मैं वैसे ही चाहता हूँ, लेकिन ये वाला जो बटन है, मान लो मैं ये चाहता कि इस पर जब मैं हॉवर करूँ तो ये ग्रीन हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली वो जो मेरा ग्रीन वाला बटन है उसका, या फिर पर्पल हो जाए, ठीक है, चलो ग्रीन बोला तो ग्रीन ही करता हूँ मैं। ये जो हवर बी जी ग्रीन आठ सौ है, ये वाली क्लास मैं इसके बाद ऐड कर दूंगा, ठीक है। कहाँ पर करूँगा, सिर्फ इस वाले बटन में। तो मैं कहूँगा कि यार ये लो जी, मैं ये कर रहा हूँ, और मैं एक्सपेक्ट करूँगा कि जब मैं इस पर होवर करूँ तो ये ग्रीन हो जाए, और ये हो भी रहा है। अगर मैं इसको ऐसे लिखूंगा तो होगा क्या, आप सुनना ध्यान से। अगर मैं इसको ऐसे लिखता हूँ तो होगा ये कि जो मेरी ये सी एस एस है ये ऐड की जाएगी मेरी बेस लेयर, कंपोनेंट लेयर और यूटिलिटी लेयर के बाद। और ये डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए मैं आप लोगों को अभी एक चीज़ दिखाता हूँ। मान लो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट वाइट में बी जी को डाल दिया, सॉरी बैकग्राउंड कलर को मैंने डाल दिया let us से एक्वा, ठीक है, for some weird reason text white पे मैंने क्लास डाल दी। तो आप लोग यहाँ पर देखो, जब मैं टेक्स्ट वाइट में ये क्लास डाल रहा हूँ और मैं इसको यहाँ पर आप लोग को अपनी जो स्टाइल्स है वो मैं कैसे दिखाऊंगा आपको, यहाँ किसी भी एलिमेंट में जाकर यहाँ styles dot C S S पर जो हमारी डायनामिकली जनरेट हुई है, आप देखो यहाँ पर टेक्स्ट वाइट में बॉर्डर कलर एक्वा आ गया। अगर मैं कंट्रोल एफ करके फिर से टेक्स्ट वाइट लिखूँ तो आप लोग देखो कि जो Tailwind की यूटिलिटी क्लास टेक्स्ट वाइट है वो तो वैसे के वैसे ही बरकरार है, लेकिन टेक्स्ट वाइट के अंदर एक बॉर्डर कलर एक्वा भी आ चुका है। मैंने बॉर्डर कलर डाला, मुझे बैकग्राउंड कलर डालना चाहिए था, बैकग्राउंड कलर, ठीक है। और आप लोग देखो यहाँ पर बैकग्राउंड कलर एक्वा आ गया, टेक्स्ट वाइट की जगह पर बैकग्राउंड कलर एक्वा आ गया, जो कि बड़ी अजीब सी चीज़ मैंने कर दी, लेकिन मैं कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर करा क्या कि जो Tailwind की बेस लेयर थी, कंपोनेंट लेयर थी, यूटिलिटी लेयर थी, उसके बाद मैंने एक dot B D N class add करी और उसके बाद मैंने इस चीज़ को ऐड किया। अब देखना आप लोग यहाँ पर एक चीज़ देखना, आ, मैं इसको बंद करता हूँ। आप लोग एक चीज़ देखना कि यहाँ पर ही किस लाइन नंबर में मौजूद है, ये भी आप देखो, जो मेरी ये style dot C S S है इसमें टेक्स्ट वाइट किस लाइन नंबर में आया, 479 में आया, ठीक है। और अब यहाँ पर देखना ये चीज़ चेंज हो जाएगी, 479 पहले आता है या फिर 435, 435 पहले आता है। तो जो Tailwind की यूटिलिटी क्लास टेक्स्ट वाइट थी वो पहले है, और जो मेरी कस्टम टेक्स्ट वाइट क्लास है वो बाद में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बैकग्राउंड कलर एक्वा। अब अगर मान लो मैं ये चाहता हूँ कि ये चीज़ पहले आए Tailwind की यूटिलिटी क्लास से भी, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से कट करके यहाँ पर ले जाऊँगा Tailwind की यूटिलिटी से ऊपर। और अब देखना जो मेरी क्लास है वो Tailwind की क्लास से पहले आएगी। आप देख रहे हो 392 पे मेरी आ रही है, Tailwind की 438 लाइन नंबर पे आ रही है। तो Tailwind किस तरह से प्रोसेस कर रहा है इन सब चीज़ों को, उसको समझना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये मेरे कहने का मतलब है। तो I hope कि आप लोग समझ गए होंगे कि यहाँ पर अगर हम लोग डालना चाहते हैं Tailwind की utility classes से पहले किसी चीज़ को या उसके बाद, तो हम कुछ इस तरह से कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इस चीज़ को मिटाऊंगा, टेक्स्ट वाइट में यहाँ पर बैकग्राउंड कलर एक्वा नहीं करना चाहता, लेकिन BTN को मैं Tailwind की utility classes से पहले रखना चाहता हूँ ताकि कभी भी मैं ओवरराइट करना चाहूँ तो मैं ओवरराइट कर दूँ, ठीक है। यानी कि मैं चाहता हूँ कि utility classes अप्लाई करूँ मैं, utility classes में कोई भी गड़बड़ी अगर यहाँ पर है तो Tailwind की utility classes में अप्लाई कर सकूँ यहाँ पर और चेंज कर सकूँ चीज़ों को, ठीक है। I hope आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब मैं इसको यहाँ पर मिटा दूंगा इस बटन को और सेव करूँगा और आप लोगों को इस तरह की दो तीन और क्लासेस बनाकर दिखाऊंगा। मान लो मैं एक क्लास बनाना चाहता हूँ डॉट स्टाइल्स, ठीक है, बहुत ही अजीब सी क्लास है, और यहाँ पर मैं अप्लाई करना चाहता हूँ let us say text yellow, और उसी के साथ साथ मैं अप्लाई करना चाहता हूँ बी जी ग्रे, ठीक है, और ग्रे भी नहीं ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इस टेक्स्ट येलो को यूज़ करना चाहता हूँ, या फिर test text V I C, V I C मतलब विचित्र, विचित्र मतलब वियर्ड, तो ये जो टेक्स्ट वियर्ड है ये अगर मैं डालना चाहता हूँ कहीं पर तो मैं इस तरह से डाल सकता हूँ। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ये text weird class, text V I C class मैंने डाली, और यहाँ पर देखो एक एरर आ रहा है। ये एरर क्या कह रहा है, स्टाइल्स अप्लाई डायरेक्टिव आपने गलत इस्तेमाल करी है। अ, क्या गलत इस्तेमाल करी है मैंने, मैं देखता हूँ जाकर। मैंने ज़रूर कोई सिंटेक्स एरर किया है, गलती ज़रूर की है जो ये मुझे इस तरह से बता रहा है। At the rate apply text V I C, okay, तो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट वी आई सी मुझे यहाँ लिखना चाहिए था और मैंने थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट कर लिया। मैं यहाँ पर इसको टेक्स्ट येलो कर दूंगा और टेक्स्ट वी आई सी को मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है। हाँ अब ठीक है, अब ठीक है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप लोग कि मैं इसको जैसे रिलोड करूँगा, apply text yellow B G green 400, यहाँ पर ये क्या प्रॉब्लम दे रहा है, कह रहा है कि C S S complete text yellow is a custom class, make sure it is defined within a layer directive. तो ये कह रहा है कि टेक्स्ट येलो कौन सी वाली यूज़ करना चाहते हो, टेक्स्ट येलो सिर्फ हमारे पास कोई क्लास नहीं है, टेक्स्ट येलो 500 यूज़ कर लो, ठीक है, या फिर 800 यूज़ कर लो, तो अब ये चल जाएगा, ठीक है। अब चल जाना यार, हाँ अब चल गया, ठीक है। तो ये जो मैंने यहाँ पर, अ, टेक्स्ट वी आई सी लगाया है, और मैं एक काम और करूँगा कि ये जो टेक्स्ट वी आई सी है यहाँ पर जो मैंने टेक्स्ट विचित्र बनाया है इसको मैं बाद में ऐड करूँगा ताकि इसका इफेक्ट आए, ठीक है, और ये इन सबको ओवरराइट कर दे। सेव करूंगा। अब आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हो कि ये क्लास काम नहीं कर रही है, और उसकी वजह ये है कि मैंने यूटिलिटीज़ को बाद में लिखा है और इनको यहाँ पर लिखा है। तो मैं अगर ये चाहता हूँ कि जो ये वाली क्लास है यूटिलिटीज़ को ओवरराइट कर दे तो मुझे इसको यूटिलिटीज़ के बाद डालना पड़ेगा, और अब देखो ये चीज़ काम कर रही है। तो जो ऑर्डर होता है वो मैटर करता है। Tailwind की जो utility classes हैं वो अगर आप चाहते हो ऊपर रहें तो आप ये लेयर जो यूटिलिटी है at the rate Tailwind utilities इसको ऊपर कर दो। अगर आप लोग चाहते हो कि utility classes के बाद आपकी क्लास आए तो आप कुछ इस तरह से कर दो। मैं BTN को यूटिलिटीज़ क्लासेस से पहले रखना चाहता था, इसीलिए मैंने यहाँ पर इसको इन दोनों के बीच में फंसाया, कंपोनेंट और यूटिलिटीज़ के। तो सौ बात की एक बात आपको बताता हूँ, जो बेस लेयर है वो सबसे पहले मैं ले रहा हूँ, फिर कंपोनेंट लेयर के अंदर जितनी भी क्लासेस हैं वो सारी आ जाएंगी, उसके बाद ये वाली क्लास आएगी, फिर सारी utility classes जो कि यूज़ हो रही है मेरे प्रोजेक्ट में वो आएंगी, और उसके बाद ये जो डॉट टेक्स्ट वी आई सी मैंने डिफाइन करी है वो यहाँ पर आएगी, ठीक है। मैं इस तरह की कोई क्लास डिफाइन करना तो नहीं चाहूँगा अपने किसी रियल वर्ल्ड प्रोजेक्ट में, बट आप लोगों को जस्ट बता रहा था ऑर्डर की इंपॉर्टेंस की, ऑर्डर का क्या इंपॉर्टेंस है Tailwind CSS के अंदर। I hope कि आप समझ गए क्या होती है अप्लाई डायरेक्टिव, क्यों इस्तेमाल करना चाहोगे। अगर आप लोगों ने अभी तक ये Tailwind ट्यूटोरियल्स की प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो यार कर लेना एक्सेस इसको। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.